तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, Ajay देवगन की फिल्म शैतान को रिलीज होने में बस अब तीन दिनों का टाइम बचा था। और दोस्तों यकीन मानिए, जैसा सोचा था ठीक वैसा ही हुआ, क्योंकि शैतान फिल्म की एडवांस बुकिंग ने अपनी रफ्तार, अपनी स्पीड पूरी तरह से पकड़ ली है। और जैसा कि मैंने आपको कहा था, दृश्यम टू देखी थी आपने भाई, दृश्यम टू कैसी ब्लॉकबस्टर हुई थी Box Office पे, शायद आपको यकीन नहीं आएगा, शैतान भी ठीक वैसा ही करने वाली है। भाई शैतान को लेकर जिस तरह से हाइप बनी है, जिस तरह से फैंस क्रेजी है इस फिल्म के लिए, वो वाकई देखकर यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि शैतान एक बड़ी ओपनिंग लेने के साथ साथ अपने लाइफ टाइम में भी इतिहास रचने वाली है। और जहां तक मेरा मानना है, अगर ये फिल्म बढ़िया निकल गई और दोस्तों फिल्म को रिव्यू अच्छे मिल गए, हर जगह से पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल गया और जनता ने इस फिल्म का साथ दे दिया, तो आप गारंटी लिख लीजिए, पेपर पे लिख लीजिए, फिल्म कम से कम ढाई सौ से तीन सौ करोड़ रुपए का कारोबार करेगी वर्ल्ड वाइड में। और मैं कहता हूं ये हो सकता है कि उससे भी ज्यादा हो, उससे भी ज्यादा हो, क्योंकि फिल्म की हाइप बहुत अच्छे तरीके से बन चुकी है। आपको बताता चलूं मैं कि जब फिल्म के पोस्टर और फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था तो तब ऑडियंस ने उतना ज्यादा रिस्पॉन्स नहीं दिया था, लेकिन जब से फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है ना, फिल्म के ट्रेलर ने तबाही मचा दी है, चारों तरफ सिर्फ शैतान शैतान फैला दिया। तो यहां पे शैतान फिल्म को लेकर फैन जिस तरह से क्रेजी है, और फिलहाल जो एडवांस बुकिंग रिपोर्ट मैं आपको देने वाला हूं इस वीडियो में, वो वाकई हैरान कर देने वाली है, क्योंकि फिल्म को रिलीज होने में अभी भी तीन दिनों का टाइम बचा है और आपको पता है कि जो लास्ट के थ्री डेज होते हैं ये बहुत बढ़िया होते हैं एडवांस बुकिंग के लिए। तो मैं कहता हूं कि एक बड़ी ओपनिंग लेने के लिए पूरी तरह से फिल्म शैतान तैयार है। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में बात करने वाले हैं शैतान फिल्म की अभी तक कितनी एडवांस हो चुकी है और अपने फर्स्ट डे पर कितनी कमाई ये फिल्म कर सकती है ओवरसीज के अंदर, इंडिया के अंदर, कुल मिला के पूरे वर्ल्ड में क्या रहेगा फिल्म का हाल। तो और डिटेल्स में आपको यह भी बताने वाला हूं कि अभी फिल्म के कितने कितने शोज हो चुके हैं, कौन कौन से शहर में कितने परसेंट की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Ajay देवगन को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म शैतान की, तो ये एक हिंदी लैंग्वेज की हॉरर थ्रिलर फिल्म है जिसको डायरेक्ट किया है विकास बहल ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया है विकास बहल, ज्योति देशपांडे और Ajay देवगन ने। और फिल्म में हमें Ajay देवगन के साथ ज्योतिका, आर माधवन और जानकी बोदीवाला अहम किरदारों में नजर आ रहे हैं। फिल्म का बजट 80 करोड़ रुपए से भी कम का है और दोस्तों मान के चलिए फिल्म ने अगर Box Office पर 100 करोड़ रुपए भी कमा लिए ना तो ये फिल्म Box Office पे हिट हो जाएगी। लेकिन फिलहाल अगर मैं स्क्रीन काउंट की बात करूं तो दोस्तों उम्मीद है जिस तरह से शोज बढ़ रहे हैं और जिस तरह से डिमांड हो रही है फिल्म शैतान की, तो मुझे लगता है कि फिल्म के पास ज्यादा से ज्यादा स्क्रीनें होंगी। हालांकि मेरा मानना था कि कम से कम तीन हज़ार स्क्रीनों पर यह फिल्म इंडिया के अंदर रिलीज हो जाए तो बढ़िया रहेगा, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह से डिमांड बढ़ती जा रही है तो मुझे लगता है कि अब कम से कम पैंतीस सौ स्क्रीनों पर यह फिल्म कम से कम इंडिया के अंदर रिलीज होगी। ओवरसीज से अगर एक हज़ार स्क्रीन मिल गई तो कम से कम चार हज़ार से पैंतालीस सौ स्क्रीनों पर यह फिल्म रिलीज हो जाएगी। और फिल्म को उसके बाद अगर तारीफें मिल गई तो सारे सिनेमाघर आपको हाउसफुल नजर आने वाले हैं। और फिल्म का जो वीकेंड रहेगा, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, ये बहुत शानदार रहने वाला है। हो सकता है कि अपना बजट अपने वीकेंड पर ही ये फिल्म रिकवर कर जाए। तो चलिए फिलहाल एडवांस बुकिंग पर नजर डालते हैं, कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है। तो दोस्तों आपको बताता चलूं मैं, आ, चलो हम सिटी के हिसाब से बात करेंगे कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है। दिल्ली एनसीआर की अगर हम बात करें तो यहां पे दो परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। कल जब मैंने आपको रिपोर्ट दी थी तो जीरो परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी, अभी दो परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। और फिल्म के पास पांच सौ पिछहत्तर शोज हो चुके हैं। और यहां पे दोस्तों बहुत जल्दी बहुत सारे शोज हाउसफुल होने वाले, क्योंकि अभी तीन दिन बाकी है, तो अभी उतनी जल्दबाजी नहीं है कि ऑक्यूपेंसी को लेके हम डर रहे हैं कि भाई फिल्म के पास शोज तो काफी है, साढ़े पांच सौ शोज है, छह सौ शोज है, सात सौ शोज है, लेकिन उसमें ऑक्यूपेंसी जीरो दिखा रहा है कि भाई आ, मतलब फिल्म के जो शोज है वो तो हाउसफुल है ही नहीं, मतलब सारे शोज खाली पड़े। तो अभी ऐसा सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिल्म को रिलीज होने में अभी टाइम है, तो सारे शोज आपको जल्दी से जल्दी हाउसफुल नजर आने वाले, लेकिन शोज है ये बढ़िया बात है। मुंबई की अगर मैं बात करूं तो यहां पे भी पांच सौ सत्तर शोज हो चुके हैं, जिसमें से दो ऑलमोस्ट फुल है और दो फास्ट फिलिंग है। तीन परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है मुंबई के अंदर। पुणे के अंदर भी दो परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। बेंगलुरु के अंदर रिस्पांस मिलना शुरू हो चुका है, यहां पे सात परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। फिल्म के पास एक सौ बीस शोज है, जिसमें से एक फुल है और पांच फास्ट फिलिंग हो चुके हैं। हैदराबाद की अगर बात करें तो यहां पे भी बहुत शानदार रिस्पांस मिलना शुरू हो गया, आठ परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी यहां पे हो चुकी है। फिल्म के पास एक सौ बीस शोज है, जिसमें से पांच हाउसफुल है और आठ फास्ट फिलिंग है। कोलकाता के अंदर अभी फिलहाल एक परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास एक सौ पैंतीस शोज है। अहमदाबाद में एक परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, दो सौ चालीस शोज है। चेन्नई के अंदर अट्ठारह परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास साठ शोज हो चुके हैं। सूरत के अंदर अभी जीरो परसेंट की ऑक्यूपेंसी, हालांकि शोज भी सूरत में अभी उतने नहीं है, क्योंकि सूरत में और भी ज्यादा शोज बढ़ने के पूरे पूरे चांसेस है। और चांसेस क्या है, बढ़ेंगे ना, अभी तो चौहत्तर ही शोज है यहाँ पे, मतलब चौहत्तर से पिछहत्तर शोज है, तो मुझे लगता है कि शाम तक ये कम से कम अस्सी से नब्बे हो जाएंगे और कल परसों तक मुझे लगता है यहाँ पे दो सौ ढाई सौ शोज बड़े आराम से हो जाएंगे। जयपुर की अगर बात करें तो तीन परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास हंड्रेड शोज है। और चंडीगढ़ में दो परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है, फिल्म के पास साठ शोज है। भोपाल में आठ परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, पैंतालीस शोज है। लखनऊ में जीरो परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, पिचासी शोज है। इसके अलावा अगर मैं साउथ एरिया की बात करूं, मदुरै और इसके अलावा वेल्लोर, कोच्चि, विशाखापट्टनम, मैसूर, हुब्बली, मैंगलोर, तो यहां पे भी तीन परसेंट, चार परसेंट, पांच परसेंट तक की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। हालांकि उतने ज्यादा शोज नहीं है क्योंकि हिंदी लैंग्वेज में ये फिल्म रिलीज होगी साउथ में भी। तो फिलहाल जितने भी शोज हैं यहां पे सारे के सारे हाउसफुल रहने वाले।
आगरा में भी अभी उतने ज्यादा शोज इंक्रीज नहीं हुए हैं, पंद्रह ही शोज है। अमृतसर में पच्चीस शोज है, आनंद में इक्कीस शोज है, औरंगाबाद में छब्बीस शोज है, भुवनेश्वर छब्बीस शोज है, देहरादून दस शोज है, गांधीनगर पैंतीस शोज है, गुवाहाटी चालीस शोज है, ग्वालियर में उनतीस शोज है, इंदौर के अंदर पैंसठ शोज है, जलंधर में दस शोज है, जमुनानगर में पंद्रह शोज है, जोधपुर में पैंतीस शोज है, कानपुर के अंदर तीस शोज है, कोल्हापुर में दस शोज है। अगर मैं कोटा की बात करूं तो यहां पे एक परसेंट की ऑक्यूपेंसी पच्चीस शोज है, लुधियाना में पंद्रह शोज है, नागपुर में पैंतालीस शोज है। तो यानी कि कहने का मतलब यह है कि भैया शैतान को बहुत शानदार रिस्पांस मिल रहा है और बहुत सारे शहरों में ये फिल्म बहुत जल्द हाउसफुल होने वाली है। हालांकि अभी तो ऑक्यूपेंसी ने मतलब बढ़ोतरी लाना स्टार्ट किया है, लेकिन फिल्म को रिलीज होने में भी तीन दिनों का टाइम बाकी है यार, यानी कि Ajay देवगन की फिल्म हाउसफुल होने वाली है। लेकिन फिलहाल अगर मैं एडवांस बुकिंग की बात करूं तो दोस्तों यहां पे बहुत अच्छी रिपोर्ट मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि फिल्म ने बयासी लाख रुपए की एडवांस बुकिंग कर ली है। बहुत शानदार। फिल्म को रिलीज होने में भी तीन दिनों का टाइम बाकी है, यानी कि आप ये मान के चलिए अगर कल तक, यानी कि कल सुबह तक फिल्म ने डेढ़ से पौने दो करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग भी कर ली तो आप लिख के ले लो कि फिल्म अपने फर्स्ट डे के लिए कम से कम सात से आठ करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग कर लेगी और फिल्म की जो ओपनिंग है वो कम से कम बीस से पच्चीस करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, मैं अब भी फिर कहूंगा आपको कि अगर सात से आठ करोड़ रुपए की फिल्म शैतान ने अपने फर्स्ट डे के लिए एडवांस बुकिंग कर ली तो आप मान के चलिए कम से कम बीस से पच्चीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है, क्योंकि शैतान को लेकर फिलहाल फैंस बहुत ज्यादा क्रेजी है। लेकिन फिर भी आपको क्या लगता है, आपकी क्या नजर है कि भाई शैतान कितनी ओपनिंग ले सकती है? फिर भी आप अपना प्रेडिक्शन कमेंट में जरूर दीजिएगा।